यह अलो एबरिमन दिस इस प्रोफेसर निलेश अन्वाणी आप वेलकमिंगी फ्रोग माई यूटुब चैनल देट कॉल्ड नेट इग्जाम प्रपरेशन प्लीज इस इवाज का मारे जो वीडियो है वो वीडियो इस टॉपिक के ऊपर है के यूजीसीएसायर नेट एक्जाम कॉलिफाइड होने के बाद हमें सर्टिफिकेट कब इशु होता है और इस सर्टिफिकेट की वेलिडियडी कब तक होती है और इस सर्टिफिकेट के थरू हम कौन-कौन से बेनिफिट ले सकते हैं मतलब सिंपल तरीके से देखा जाये तो 1560221 और रिजर्ट में अगर आप यह सर्च करते हो यह नमबर अगर आ जाता है तो अर्मस्त आप मतलब आप UGC CSI net exam qualified हो गए है और जैसे आप qualified होते हो तो अर्मस्त 3-4 मेनों के अंदर आपके पास UGC certificate tissue करके आपके पास बेज जाती है तो certificate जैसे आपके पास आजाता है आप उस certificate को eligibility के तोरवे मतलब आप उस certificate को कहीं भी application के तोरवे आप उसे use कर सकते हो certificate की validity कितनी होती है तो net exam GRF के लिए भी होती है और lecture ship के लिए होती है GRF के लिए यह certificate की validity सिर्फ दो साल तक ही है Yes, GRF के लिए यह certificate की validity सिर्फ दो साल तक ही होती है और lecture ship के लिए lifetime होती है आप मान लो एक बार एहमदाबाद में आप lecture ship कर रहे हो उसके बाद मुंबए में lecture ship कर रहे हो उसके बाद देहरादूर में जा रहे हो पच्छी मगान में जा रहे हो मैं कुछ scope गिनमाद देता हूँ आप लोगों को UGC, CSR, NET अगर आप GRF qualified होते हो तो आप इंडिया की कोई भी famous government affiliated laboratory में working कर सकते हो आप कोई भी guide tender में junior research fellowship project fellowship के जैसे project fellow के तोर पे काम कर सकते हो जिसकी payment 28,000 से लेके 35,000 तक होती ही और दो साल के अंदर GRF का transform होके आप SRF बन जाते हो मतलब junior research fellowship से आपको senior research fellowship में जाती है आप GRF के थूँ PhD कर सकते हो कोई भी अच्छी जगाप है GRF qualified GRF qualified करने के बाद जैसे ही आप कहीं पर research कर रहे है और research complete होने के बाद research के साथ आपको income भी होगी आपको stipend भी मिलेगा और stipend जाता नहीं होता है कि काफी अच्छा होता है मतलब मेरे सबसे काफी अच्छा stipend होता है और stipend से आप आप नोर्मली 2-3 साल का जो requirement होता है जितना खर्चा होता है research work का वो easily निकाल सकते हो government आपको funding provide करती है और जैसे ही आप GRF complete करते हो SRF complete करते हो आपको कोई भी अच्छी सची university as a project guide के तोर पे आपको hire कर लेगी अगर आप कोई company में जाते हो industry में जाते हो तो वह भी आप लोगों को near about one leg तक salary provide कर देगे तो यह काफी अच्छा होता है GRF qualified करने के बात मतलब काफी सारे scope के branches के दर्वाज आप लोगों के सामें खुल जाते है तो लेकिन GRF की eligibility criteria मैंने आपको पहले ही बताया मेरे वीडियो में के GRF की eligibility criteria open cast वालों के लिए 28 year तक होती है और other cast वालों के लिजए 3 साल तक 28 के बाद 3 साल relaxation मिलता है और ST&T विजए के लिए 28 year के बाद 5 साल तक relaxation कराए लिया होता है तो यह हुआ हमारा means exactly what is the benefit and scope of a you can say UGC CSR NET certificate So guys this was Professor Nele Shannanwani हमारे चैनल पे ऐसे ही बने रही है हमारे चैनल को ऐसे ही प्यार करते रही है Netsets related आने वाले सभी वीडियो के लिए हमारे चैनल को नीचे दिए वे रेट बटन ले सब्सक्राइब कीजियो बेल लाइक कर दबाईए Thank you so much, Jai Had, Jai Baal